हेलो दोस्तों, यह वीडियो एक एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई गई है। इस वीडियो में आपको बताया जाएगा हार्ट फेल क्या होता है, हार्ट फेल होने के क्या कारण होते हैं, क्या इसके लक्षण होते हैं, कितने प्रकार से हार्ट फेलियर देखा जाता है, अगर हार्ट फेल होता है तो कौन-कौन सी कॉम्प्लिकेशन आती हैं, इसमें शरीर के लिए कौन-कौन सी जांच की ज़रूरत पड़ती है, इसका आप इलाज किस तरह से करवा सकते हैं और इसके बचने के उपाय होते क्या हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ हार्ट फेल होना क्या होता है। जब भी दिल का धड़कना यानी कि दिल जब पूरी तरह से धड़कना बंद कर देता है या फिर दिल तक पूरी मात्रा में ब्लड की सप्लाई नहीं हो पाती है, ऐसी कंडीशन को हार्ट फेलियर कहा जाता है। हार्ट फेलियर मुख्य रूप से दिल के दाएं हिस्से या बाएं हिस्से किसी में भी हो सकता है। मुख्य रूप से यह स्थिति तब उत्पन्न होती है जब हृदय की मांसपेशियां पूरी तरह से सख्त और कठोर हो जाती हैं, तो रक्त का प्रवाह पूरी तरह से रुक जाता है। इससे हार्ट का फेल हो जाना, हार्ट अटैक होना ऐसा दिखाई देता है। इसके मैं आपको लक्षण भी बता देता हूँ किन किन लोगों को हार्ट फेल होने के चांसेस होते हैं। अगर किसी इंसान को लगातार थकावट बनी रहती है, उसके दिल की धड़कन हमेशा ऊपर नीचे होती रहती है, पेट में किसी प्रकार की उसे सूजन आई है, सीने में बहुत तेज़ दर्द होता है, सांस लेने में उसे कठिनाई होती है, अचानक से उसका वजन बढ़ने लगता है, उसे भूख नहीं लगती है, लगातार खांसी अगर आती रहती है, पैर और एड़ियों के अंदर सूजन आ जाती है, गर्दन की जो नसें होती हैं वो उभर जाती हैं, या फिर दिल के अंदर बहुत तेज़ घबराहट होती है। तो ये इसके कुछ लक्षण होते हैं जो कि दिखाई देते हैं जिन लोगों को भी हार्ट अटैक या फिर हार्ट फेलियर की शिकायत हो सकती है। अब मैं आपको इसके कारण बताता हूँ कि हार्ट फेल होने के क्या कारण होते हैं। दोस्तों, अक्सर हार्ट फेल होनी एक बीमारी होती है, इसमें दिल पूरी तरह से काम करना बंद कर देता है। हार्ट फेलियर का सबसे मुख्य कारण होता है कोरोनरी आर्टरी का बंद पड़ जाना। जब तक दिल तक पूरी तरह से ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती है तब यह दिक्कत देखने को मिलती है। अक्सर इस समस्या के कुछ कारण होते हैं, जैसे कि किसी प्रकार की कंजेनाइटल हार्ट की बीमारी आपको है, किसी प्रकार से हार्ट का जो वॉल्व है उसके अंदर कोई बीमारी लग गई है, अगर आप अधिक मात्रा में शराब का सेवन करते हैं तो भी आपको यह दिक्कत देखने को मिल सकती है। हार्ट अटैक के कारणों की वजह से भी हार्ट फेल हो जाता है। कभी-कभी क्या होता है कि बहुत सारे लोग ज़्यादा मात्रा में दारू पी लेते हैं तो उन लोगों को भी यह शिकायत देखने को मिलती है। हार्ट अटैक के अलावा एनीमिया की दिक्कत अगर आपको है तो भी आपको हार्ट अटैक के चांस हो सकते हैं। अगर किसी को डायबिटीज़ की दिक्कत है या फिर किसी प्रकार से हाई बी पी की दिक्कत है, एच I we की दिक्कत है, कुछ लोगों का कैंसर के लिए उपचार चल रहा है जैसे कि कीमोथेरेपी वगैरह, या फिर किसी को थायराइड की दिक्कत है, अंडर रिएक्टिव थायराइड है या फिर ओवर एक्टिव थायराइड है, ऐसे अगर किसी के कारण बनते हैं तो उन लोगों को भी हार्ट अटैक या फिर हार्ट फेलियर के चांसेस देखने को मिल सकते हैं। हार्ट फेलियर मुख्य रूप से चार या पांच प्रकार का होता है, मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। सबसे पहला हार्ट फेलियर होता है लेफ्ट साइड हार्ट फेलियर। इसमें क्या होता है, हार्ट फेल होने के तौर पर आमतौर पर जो दिल का निचले वाला हिस्सा होता है वहाँ पर पूरी तरह से ऑक्सीजन नहीं पहुँच पाती है, तो हार्ट का लेफ्ट साइड का हार्ट फेलियर हो जाता है।
दूसरा होता है राइट साइड heart failure. इसमें क्या होता है, इस स्थिति के दौरान व्यक्ति के जो पैर हैं, एड़ियाँ हैं, पेट के अंदर सूजन आ जाती है और फेफड़ों की उसे बीमारी लग जाती है। तीसरा होता है diastolic heart failure. Diastolic heart failure मुख्य रूप से हृदय रोगों की मांसपेशियां जब कठोर हो जाती हैं तब देखने को मिलता है। चौथा होता है systolic heart failure. Systolic heart failure के दौरान शरीर में ऑक्सीजन पूरी तरह से ठीक प्रकार से नहीं पहुंच पाती है और रुक रुक कर पहुंचती है, तो इसमें दिल की कमजोरी या फिर दिल का बड़ा होना, ऐसी कुछ दिक्कतें देखने को मिलती हैं। अब मैं आपको बताता हूं, अगर किसी को हार्ट फेल हो जाता है तो उसकी कौन कौन सी कॉम्प्लिकेशन उत्पन्न हो सकती हैं। हार्ट फेल होने से पहले तो उन लोगों को किसी प्रकार की किडनी डैमेज की दिक्कत देखने को मिल सकती है, हार्ट फॉल की उसे प्रॉब्लम हो सकती है, स्ट्रोक की प्रॉब्लम उसे हो सकती है। हृदय पूरी तरह से ऐसा लगता है जैसे कि पूरी तरह से उसने काम करना बंद कर दिया है। लिवर ख़राब होने की दिक्कत भी ऐसी कंडीशन में देखी जाती है। हार्ट फेल होने के लिए कुछ जांचों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जैसे कि फिजिकल एग्जामिनेशन करवाया जाता है। इसमें डॉक्टर देखता है कि शारीरिक पूरी तरह से परीक्षण करता है कि जो बंदे की पैर की सूजन तो नहीं बढ़ रही है, उसके दिल की जो गति है वो ऊपर नीचे तो नहीं हो रही है, नसों के अंदर किसी प्रकार का उभार तो नहीं हो गया है। इसमें इकोकार्डियोग्राम भी करवाया जाता है, स्ट्रेस टेस्ट भी इसमें करवाए जाते हैं। यहाँ तक कि इसमें दोस्तों कोरोनरी एंजियोग्राफी भी इसमें करवाई जाती है, मायोकार्डियल बायो बायोप्सी भी इसके अंदर की जाती है। इसके अलावा और भी कुछ टेस्ट होते होते हैं, जैसे कि सी बी सी करवाई जाती है, रक्त का परीक्षण करवाया जाता है, ई सी जी करवाई जाती है, छाती का एक्सरे लिया जाता है, सी टी स्कैन करवाया जाता है, एम आर आई करवाई जाती है। अब मैं आपको हार्ट फेलियर के कुछ इलाज के बारे में बताता हूँ। हालांकि इस प्रकार के मरीज़ को डॉक्टर को ही दिखाना चाहिए और लगभग तीन से छः महीने तक उसके नियमित रूप से टेस्ट भी करवाने चाहिए। फिर भी कुछ जो दवाएं होती हैं जो कि डॉक्टर द्वारा चलाई जाती हैं वो होती हैं कुछ ब्लड थिनर टाइप की दवाएं, कुछ कैल्शियम चैनल ब्लॉकर होते हैं, कोलेस्ट्रॉल को कम करने वाली दवाएं दी जाती हैं, नाइट्रेट्स इसमें दिए जाते हैं, ए आर बी एस इसमें दिए जाते हैं और बीटा ब्लॉकर्स इसमें दिए जाते हैं। इन चीज़ों को देकर ही वो सभी प्रकार से इनका इलाज करने में उनकी मदद होती है। हार्ट फेलियर में मुख्य रूप से सर्जरी करवाई जाती है, जिसमें आपने नाम सुना होगा बाईपास सर्जरी, एंजियोप्लास्टी, ये सभी सर्जरी इसमें करवाई जाती हैं। इसमें पेसमेकर लगाए जाते हैं, आई सी डी करवाई जाती है, ट्रांसप्लांट सर्जरी करवाई जाती है। तो दोस्तों इन सभी चीज़ों को किया जाता है ताकि हार्ट फेलियर के चांसेस कम से कम हो सके और हार्ट को बदला भी जा सकता है, हार्ट का ट्रांसप्लांट भी करवाया जाता है। ये इसका मुख्य इलाज होता है। अब मैं आपको बताता हूँ, अगर आप हार्ट फेलियर से बचना चाहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए। सबसे पहले तो आप किसी भी प्रकार के धूम्रपान का सेवन ना करें। अगर आपका हाई बी पी रहता है या ब्लड शुगर की दिक्कत रहती है तो जितना हो सके आपको कोशिश करनी चाहिए उस पर कंट्रोल करने की। अपने शरीर को अच्छे तरीके से बनाए रखें, सुबह जल्दी उठें, नॉर्मल एक्सरसाइज करें, स्वस्थ भोजन करें।
अपने आहार के अंदर आपको नमक की मात्रा कम से कम रखनी चाहिए, स्वस्थ भोजन करना चाहिए, अपने आप के वजन को कंट्रोल में रखना चाहिए, नियमित एक्सरसाइज करें, शराब का सेवन बिल्कुल ना करें, पर्याप्त मात्रा में नींद लें और किसी भी प्रकार की हाई कैलोरिक वाली चीज़ों को बिल्कुल सेवन ना करें। तो दोस्तों, इस वीडियो के दौरान बताई गई सारी की सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी यह आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। उम्मीद करते हैं आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और दोस्तों इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों में शेयर करें ताकि जिनको भी हार्ट से संबंधित किसी प्रकार की दिक्कत हो सकती है या फिर अपने आप को वो स्वस्थ रखना चाहते हैं तो ऐसी ही वीडियो देखते रहें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार। यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।